दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको Fino Payment Bank के MATM के बारे में एक नई अपडेट के बारे में बताऊंगा तो दोस्तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीगा साथी में वारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीगा तक यह आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पोचे तो आज दोस्तो वीडियो को सूरु करते हैं दोस्तो अगर आप एक Fino Payment Bank के BC हैं अगर आप Fino Payment Bank का MATM यूज करते हैं तो दोस्तो उसमें दो तरीके होते हैं ग्राको के पैसे विड्रॉ करने के दोस्तो एक होता है उसमें आप कार्ड को स्वेप करते हैं और दूसरा चिप लगा के आप पैसे विड्रॉ करते हैं तो दोस्तो जो स्वेप वाला सिस्टम है वो totally finally जो है वो RBI का ही guideline था तो कुछ कमपनियों ने पहले ही बंद कर चुके हैं मगर 5 October 2020 से Fino Payment Bank इसको पूरी तरीके से बंद करने जा रहा है दोस्तो अगर अगर आप 5 October 2020 के बास से अगर कभी भी अगर आप swap करके पैसे withdraw करते हैं तो Fino Payment Bank जो भी आपका Fino Payment Bank का जो आपका account है उससे आपसे बीना पूछे charge काट लेगा तो दोस्तो अगर आप Fino Payment Bank का MATM यूज करते हैं तो 5 October 2020 के पास से आप कभी भी ग्रहांको का पैसा swap करके न निकालें आप जो उसमें चिप वाला जो सिस्टम दिया हुआ है उस चिप वाले सिस्टम के तुरूई आप अपने ग्रहांको के पैसे withdraw करें दोस्तो अगर आप ऐसा नहीं करते हैं अगर आपसे एक भी mistake होता है तो हर एक transaction पे Fino Payment Bank आपसे charge लेने वाला है तो दोस्तो आप बिल्कुल इसके लिए सतर को जाईए साधान हो जाईए और जो तरीका Fino Payment Bank का नया वाला है उसको आप start करना अभी से सुरू कर दिजे क्योंकि दोस्तो अगर अभी से use करते हैं तो आपके हमेशा habit में रहेगा और आपको कभी भी बाद में कोई परिशानी नहीं होगी क्योंकि दोस्तो पांच अक्टूबर के बाद से बिल्कुल फाइनली आपको एक बाद फिस से बता देना चाहता हूँ कि आपके हर एक transaction पे fine लगेगा जितनी बार आप transaction करेंगे swap करके आपको Fino Payment Bank को charge pay करना पड़ेगा तो दोस्तो आई होप आपको काफी वीडियो पसंद आओगा वीडियो को like कर दिएगा साथी में मरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करके बैल आइकों को press करेजिएगा तक याने वाले वीडियो के सभी notification आप तक सबसे पहले पोचे और दोस्तो आपके मौन में कोई भी सवाल हो तो हमारी comment box में जरूर लिखेगा तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातरम